अभी कहानी दो दिन पहले शुरू हुई थी जब मेरे को अचानक एक <laughs> इंपोर्टर का पंजाब से कॉल आता है और वो कहते हैं कि भाई साहब मेरे को ना AD Code registration कराना है, मेरा एक इंपोर्ट आके अटका हुआ है आईजीआई एयरपोर्ट पे। तो सबसे पहले तो मेरे को हैरानी हुई कि चलो AD Code है, बट इंपोर्ट के केस में AD Code कब से लागू हो गया भाई? इंपोर्ट के केस में तो AD Code को अलग से रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं पड़ती। चलिए कोई बात नहीं, मैंने उनसे पूछा कि भाई कौन से कैरियर के थ्रू आया हुआ है? ऑब्वियसली DHL के थ्रू आया हुआ है, लेकिन DHL के थ्रू हमारा शिपमेंट आया हुआ है, पिछले 20 दिन से पड़ा हुआ है ये शिपमेंट। उन्होंने मेरे को बोला कि ये ऐसे करके आ, कोई AD Code है उसको रजिस्ट्रेशन करना है और वो जब तक आप केवाईसी अप्रूव नहीं करोगे तो नहीं होगा, आपका क्लियर नहीं होगा, हम इसको प्रोसेस में नहीं डालेंगे क्लियरेंस के। तो ठीक है भाई AD Code registration करा देंगे, बट इंपोर्ट के केस में AD Code नहीं चाहिए होता। अब तक तो मुझे यही पता था कि हमारी रेगुलर बेसिस पे कंसाइनमेंट हम खुद यहाँ पे दिल्ली में आईजीआई एयरपोर्ट कस्टम क्लियरेंस कराते हैं, कमर्शियल शिपमेंट का, कुरियर शिपमेंट का नहीं कराते हैं। और रेगुलर बेसिस पे हमारी इंपोर्ट की शिपमेंटें निकलती है, ज़्यादातर इंपोर्ट की शिपमेंटें ही निकलती है, एक्सपोर्ट हमारा थोड़ा कम होता है, बट इंपोर्ट के केस में कोई AD Code अलग से रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं पड़ती किसी भी पोर्ट में। DHL करा रहा है इस टाइम पे सारे पोर्ट्स पे। इस चीज़ को आगे डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से DHL इस नोटिफिकेशन का मिसयूज़, नहीं पता मुझे मिसयूज़ कह सकते हैं कि नहीं कह सकते, बट थोड़ा सा वो लोग अपनी तरह अपनी कन्वीनियंस के लिए जो नए इंपोर्टर्स हैं और नए एक्सपोर्टर्स को है थोड़ा सा इस टाइम पे वो चीज़ों को डिफ़िकल्ट कर रहे हैं। जो नया इंपोर्ट और एक्सपोर्ट शुरू कर रहे हैं उसके लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जा रही है पहली बारी में ही। तो इस चीज़ को आगे डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग भी इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करना चाहते हैं फ्यूचर में तो सबसे पहले आपको पता है कि आप कुरियर छोटी छोटी शिपमेंट ही मंगाएंगे तो वो कुरियर मोड में आएंगी, और कुरियर मोड में इस टाइम पे सबसे प्रेफर्ड जो पार्टनर्स होते हैं वो है DHL, FedEx, TNT, ये सारी चीज़ें। और DHL की सबसे ज़्यादा कंप्लेन मैंने पिछले हफ्ते में ही मेरे ख्याल आठ दस पन आठ दस तो नहीं पंद्रह सोलह मैंने AD Code registration कराए हैं for both import and export. तो इस चीज़ को आगे डिस्कस करेंगे कि AD Code क्या होता है, क्या आपको सही में AD Code को रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत है in case of import, in case of export, और क्या न्यू नोटिफिकेशन है ई कॉमर्स के लिए, ये सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और आप सभी देख रहे हैं मेरा चैनल Global Vyapar, जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं International Trade के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में, ऑक्शन बिजनेस के बारे में और ई कॉमर्स और dropshipping के बारे में भी बात करते हैं जब भी हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात करते हैं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि AD Code क्या होता है। देखिए AD Code होता है ऑथराइज्ड डीलर कोड, जो कि बैंक आपको प्रोवाइड करता है, जिस भी बैंक में आपका करंट अकाउंट है, और उस अकाउंट का यूज़ जब आप करते हैं for international transaction, for remittance, outward remittance या इनवर्ड रेमिटेंस। आउटवर्ड रेमिटेंस यानी इंपोर्ट के केस में आप पैसा बाहर भेजेंगे और एक्सपोर्ट के केस में आपके अकाउंट में पैसा वापस आएगा, मतलब आपके अकाउंट में आएगा। तो जब भी ऐसी कोई ट्रांजेक्शन होती है तो आपको AD Code registration कराने की ज़रूरत पड़ती है। इंपोर्ट के केस में तो नहीं पड़ती, अब तक तो नहीं पड़ती, बट DHL फिर भी सबसे करवाता है। इस बात को आगे थोड़ी देर में हम बताएंगे कि क्या एक्चुअल नोटिफिकेशन है, सारी चीज़ें बताऊंगा, सारा का सारा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा आपका इस वीडियो में, कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगी AD Code के रिगार्डिंग क्या न्यू नोटिफिकेशन है। बहुत ईजी लैंग्वेज में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो AD Code मैंने आप लोगों को बता दिया कि ऑथराइज डीलर कोड होता है, जिस भी बैंक से आप आपका करंट अकाउंट है और इंपोर्ट एक्सपोर्ट में डीलिंग करते हैं तो उस बैंक वो बैंक आपको AD Code प्रोवाइड करता है उनके लेटर हेड पर लिख के कि भाई ये हमारा बंदा है, इसका इस पर्टिकुलर बैंक में अकाउंट नंबर है, ये इनकी आईसी है, ये इनका अकाउंट नंबर है, ये इनका आईएफएससी कोड है, जिस भी पोर्ट में आपको रजिस्ट्रेशन कराना है AD Code को, उस पोर्ट के जो भी डिप्यूटी कमिश्नर है या असिस्टेंट कमिश्नर के नाम पे एड्रेस करके दे देते हैं to the deputy commissioner of customs IGI airport New Delhi. तो बहुत ही सिंपल चीज़ है। कई सारे बैंक, <laughs> मैंने तो आज के डेट में ऐसा भी देखा है कि कई सारे बैंक इस चीज़ को देते ही नहीं है, बोलते हैं कि हमें पता ही नहीं है। मतलब ये चीज़ इतनी ज़्यादा न्यू है, जो आरबीआई ने नया नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन तो नहीं है, ये एडवाइजरी है, मैं आगे बताता हूँ आप लोगों को, ठीक है। अब हुआ क्या है कि एडी एक नया एडवाइजरी आया, नोटिफिकेशन नहीं है, नोटिफिकेशन, सर्कुलर, एडवाइजरी तीनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो एडवाइजरी क्या होता है कि कोई पर्टिकुलर चीज़ अभी लागू नहीं हुई है, बस आरबीआई कस्टम्स के थ्रू ये बताना चाहता है कि हम आपको एडवाइस करते हैं कि आप अपना AD Code रजिस्टर करा लीजिए। तो जब भी आपका कोई शिपमेंट एक्सपोर्ट के केस में जा रहा है तो आपको AD Code registration कराना मैंडेटरी है, वो चाहे आपका सीएसबी हो यानी कुरियर शिपिंग बिल हो या normal EDI shipping shipping bill हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को नया नोटिफिकेशन दिखाता हूँ कि एक्चुअल में वो नोटिफिकेशन क्या है, जिस चीज़ के चलते जो DHL है अपने सारे इंपोर्टर और एक्सपोर्टर्स से इस टाइम पे AD Code registration करा रहा है, और वो भी एक पोर्ट पे नहीं, सारे के सारे इनके जो ये वाले हैं ना अपने ECCS यानी एक्सप्रेस कार्गो क्लियरेंस वाले पोर्ट जो है, यानी कि चेन्नई, मुंबई, बैंगलोर, कोलकाता और दिल्ली, इन पांचों पोर्ट पे वो <laughs> रजिस्ट्रेशन करा रहा है। पांचों पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन कराने की ज़रूरत नहीं होती, जहाँ तक मुझे पता है। रजिस्ट्रेशन उस पोर्ट पे कराते हैं जिस पोर्ट पे आपका वो पर्टिकुलर आइटम कस्टम क्लियरेंस हो रहा है। अगर दिल्ली से आपका माल जा रहा है या आ रहा है तो उस पर्टिकुलर दिल्ली पे आपको आई AD Code registration कराने की ज़रूरत पड़ती है। बट ये DHL जो है वो सारे के पांचों के पांच पोर्ट पे रजिस्ट्रेशन पलवा देता है कि मुझे नहीं पता कि क्यों, शायद उनकी कन्वीनियंस की वजह से उन्होंने अपना रीजन डिवाइड कर रखा है कि भाई यूएसए अगर माल जाता है तो हम उसका कस्टम क्लियरेंस यहाँ से कराएंगे दिल्ली से, यूरोप जाता है तो हम चेन्नई से कराएंगे। मतलब उन्होंने अपना रूटिंग सेट कर रखा होगा, तो अपनी कन्वीनियंस की वजह से सारे के सारे पोर्टों पे वो एक बार में <laughs> काम खत्म करवा देता है कि AD Code registration करा दो, काम खत्म, आगे के लिए कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले नया नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि नया नोटिफिकेशन में एक्चुअल में लिखा क्या है और DHL किस तरीके से किस तरीके से इस चीज़ को थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट कर रहा है या पता नहीं क्यों वो ऐसा कर रहा है। तो मैं आप लोगों को सीधा नोटिफिकेशन की तरफ लेके चलता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि क्या चीज़ है। बहुत ईजी लैंग्वेज में बता दूंगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। पाँच ही पॉइंट, पाँच छः पॉइंट है। तो दोस्तों ये वो नोटिफिकेशन है, जब भी आपका DHL की तरफ से आप बोलेंगे ना कि भाई ये कहाँ है, ये कब आया ये, तो ये आपको तीन चीज़ें भेज देंगे। एक है आपका ये जो एडवाइजरी है, ये एक किस तरीके से चीज़ों को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करनी है AD Code का, और ये एक सर्कुलर जो कि पेपरलेस का सर्कुलर था 2016 का। तीनों के बारे में आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो में, तो थोड़ा सा रुकिए रुकिए थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ, बड़ा मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। ये देखिए, ये एक्चुअल ये नोटिफिक ये एडवाइजरी है, एडवाइजरी की डेट है बीस सात दो हज़ार इक्कीस, एडवाइजरी नंबर ये है आपका जीरो फाइव ये, और ये सब्जेक्ट क्या है, integration of ECCS with IDPMS and EDPMS of RBI. ECCS यानी एक्सप्रेस कार्गो क्लियरेंस सिस्टम, ठीक है, जो कुरियर के केस में होता है, कुरियर वाला जो होता है उसको ECCS कहते हैं, ठीक है। इन दिस मॉड्यूल डेवलपमेंट, पहला वाला इनका नोटिफिकेशन, पहला वाला पॉइंट क्या कहते हैं, in this module integration of ECCS with import data processing and monitoring system IDPMS और export data processing यानी EDPMS के साथ आई आर बी आई चाहता है कि ECCS को लिंक कर दें, ठीक है, लिंक कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड पॉइंट क्या कहता है, The IDPMS and EDPMS are IT-based system of RBI for monitoring of import export transaction respectively. In consultation with customs authority and other dealers of bank, IDPMS tracks import transaction through banking system and similar EDPMS track export transaction with banking system in pursuance of the foreign exchange management. Uh, अब uh, IDPMS के बारे में लोगों ने सेकंड पॉइंट में बताया कि IDPMS के थ्रू जो RBI है वो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में जितनी Remittances होती हैं उसको ट्रैक करता है with the help of customs and authorise dealer code. ये ऑथराइज डीलर कोड इसीलिए लिया जाता था, अब तक जो जो भी आप एक्सपोर्ट करते थे कमर्शियल एक्सपोर्ट, उस केस में बहुत पहले से ही AD Code registration कराने की प्रथा चली आ रही है। तो ये उसी के बारे में बताया गया है कि EDPMS और IDPMS क्या है। E D IDPMS यानी import data processing and monitoring system और EDPMS export data processing and monitoring system, ठीक है। थर्ड पॉइंट पे आता है, in this regard circular number zero पचपन ऑब्लिक दो हज़ार सोलह custom dated ये नवंबर इशूड बाय CBIC referred, ठीक है। The circular IDPMS of RBI for import and export transaction, the AD code registration mandatory for for the, ये देखिए ये पॉइंट, ये मैं आप लोगों को चाहता हूँ आप ये पढ़ो। The AD code registration is mandatory for planned ECCS integration with IDPMS, EDPMS are and a detailed advisory has been issued by the ICEGATE in this regards, ठीक है। अब ये बोलना चाहते हैं कि AD code registration for ECCS यानी कुरियर की शिपमेंटों के लिए AD Code registration mandatory होने प्लान किया गया है इस मॉड्यूल में, जो कि आगे धीरे धीरे इंप्लीमेंट होगा। आ, क्या कहते हैं, ये सेवन पॉइंट में लिखा हुआ है इन्होंने, आगे धीरे धीरे इंप्लीमेंट होगा, तो इसको प्लान किया गया है, अभी ये मैंडेटरी हुआ नहीं है कंप्लीटली। उसके बारे में भी बताऊंगा, उसका भी मैं नेक्स्ट इसका जो फॉलोअप एडवाइजरी है वो भी पढ़ाने वाला हूँ मैं आप लोगों को, वो भी दिखाने वाला हूँ, उसमें मोटा मोटा बोल्ड लेटर्स में लिखा हुआ है ये बात, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या कहता है, the ICEGATE transmit data in respect of BEs and SBs filed in EDI system to RBI on daily basis for further processing in IDPMS and EDPMS। अब तक क्या होता था, जो कमर्शियल शिपमेंट होती थी उस केस में बिल ऑफ एंट्री का डेटा और शिपिंग बिल का डेटा EDI को रेगुलर बेसिस पे ट्रांसफ़र होता था कस्टम्स की तरफ से फॉर फर्दर प्रोसेसिंग, इनके जो ये IDPMS है और EDPMS में आ, उसको प्रोसेस करने के लिए, ठीक है। But data in respect of courier bill of entries and courier shipping bill is not been transmitted electronic to RBI। अब तक ECCS के केस में कोई भी डेटा RBI को नहीं ट्रांसफ़र किया जाता था इस IDPMS और EDPMS में फर्दर प्रोसेसिंग के लिए। The courier data needs to be transmit to IDPMS on daily basis in similar to EDI system. वो कहता है कि इस मॉड्यूल के अंदर हम ECCS का data on a daily basis RBI को सेंड करने वाले, जैसे कि EDI के केस में होता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट खत्म। फाइव पॉइंट में आता है RBI has declared the courier shipping RBI has desired, RBI has desired, RBI has desired, इस लाइन को पढ़ना, आरबीआई हैज डिजायर्ड मतलब आरबीआई चाहता है that the courier courier data should be shared with them in same format and route as is being done for EDI system. RBI चाहता है कि courier shipping, courier bill of entries और शिपिंग बिल का डेटा जो है वो सिमिलर फॉर्मेट में आरबीआई के साथ शेयर किया जाए, ईडीआई सिस्टम में किया जाता है। अब उसके आगे क्या लिखा है, thus the CSB and CB यानी कुरियर शिपिंग बिल और courier bill of entry data of ECCS यानी एक्सपोर्ट नहीं express cargo clearance system will be will be shared in the existing file format that are being used for transfer of EDI, SBs and I, uh, BEs, and the IceGate platform should be used for data exchange. The RBI server will further transmit the data to respective banks based on AD code provided. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि दस सी एस बीज और सी बीज यानी कुरियर शिपिंग बिल और कुरियर बिल ऑफ एंट्री का डेटा सेम फॉर्मेट में और सेम रूट में सेम लैंग्वेज में, जो भी इनका लैंग्वेज है आईटी लैंग्वेज, उस फॉर्मेट में uh, उस फॉर्मेट में सेंड किया जाएगा आरबीआई को, जैसे कि ईडीआई का अब तक चल रहा था, यानी कमर्शियल का जो चल रहा था उसी सेम फॉर्मेट में सेम रूट में आइस गेट के थ्रू शेयर किया जाएगा। आप समझ गए, यहाँ तक का आपको समझ में आ गया कि फिफ्थ पॉइंट तक का तक क्या था। अब सिक्स पॉइंट पे आते हैं। सिक्स पॉइंट पे क्या है, during the last few months several online meetings have been held. During last few months several online meeting have been held to sensitize the stakeholders to address their queries about the functionality. The procedure of registration of AD code on IceGate has also been explained. ठीक है, ये वो तो पहले भी आ चुका था कि किस तरीके से ऑनलाइन इसको एडी कोड को रजिस्ट्रेशन कराना है। ये रिसेंटली आया है, मेरे ख्याल पिछले नवंबर में आया था, ट्वेंटी ट्वेंटी के नवंबर में ये ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है ना ये चालू हुआ था। ठीक है, it is therefore informed that the integration of ECCS with IDPMS and EDPMS system of RBI will be implemented in a phased manner starting from दो आठ दो हज़ार इक्कीस। अब इसमें क्या है, therefore it is informed the integration of ECCS and with IDPMS and EDPMS system of RBI will be implemented in phased manner. मतलब implement किया जाएगा phase manner में। अभी implement हुआ नहीं है, अभी होगा फ्यूचर में आने वाले जो नए नए इनके सर्कुलर्स आएंगे या नोटिफिकेशंस आएंगे तब नोटिफिकेशन के थ्रू लोग परमानेंट कर देंगे, इसको मैंडेटरी कर देंगे। अभी ये मॉड्यूल है, धीरे धीरे टेस्ट कर रहे हैं, आगे आने वाले फेजेस में ये धीरे धीरे इस चीज़ को मैंडेटरी कर देंगे। ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम दो आठ दो हज़ार इक्कीस, जो कि ये DHL और दूसरे कुरियर पार्टनर से पकड़ के बैठ गए थे कि दो आठ दो आठ दो आठ से आपको AD Code में रजिस्टर कराना पड़ेगा, उसके बिना शिपिंग बिल क्लियर नहीं होगी, बिल ऑफ एंट्री क्लियर नहीं होगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। The the this issue with directive three. अब मैं आपको ये समझ में आ गया कि यहाँ पे जो है इन्होंने ये चीज़ पकड़ के ये लोग बैठ गए थे The circular elucidated the necessity of IDPMS of IDPMS and EDPMS of RBI for import and export transaction. The AD code registration is mandatory for the planned ECCS. ये जो AD code registration is mandatory for the planned ECCS है ना, ये चीज़ें ये लोग पकड़ के बैठ गए हैं कि भाई अगर आप कोई भी इंपोर्ट कर रहे हैं या कोई भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं कुरियर के फॉर्म में तो आपको AD Code registration कराना पड़ेगा, ये नोटिफिकेशन है, ये मैंडेटरी है। अब ये, अब इसके साथ ना ये लोग एक और चीज़ भेजते हैं, जो पेपरलेस का नोटिफिकेशन आया था, पेपरलेस नोटिफिकेशन आया था। आ, अब इसमें होता क्या है ना, देखिए इस नोटिफिकेशन के बाद एक नोटिफिकेशन और आया था, इसका फॉलोअप नोटिफिकेशन। मुझे लगता है ये जो DHL और ये जो मुझे लग ही रहा था कि इस गवर्नमेंट को भी पता लग गया होगा कि इस तरह के मतलब कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हो सकती है कि AD Code registration करना मैंडेटरी हो चुका है, बिना इसके आपका नहीं चलेगा, आपका कुरियर शिपिंग बिल नहीं होगा, आपके अगेंस्ट एक्शन लिया जाएगा अगर कोई भी कुरियर पार्टनर बिना इसको रजिस्ट्रेशन कराए किसी भी कस्टमर का कस्टम क्लियरेंस कराता है। तो उसके लिए एक फॉलोअप नोटिफिकेशन था, वो भी मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ। देखिए ये इसका फॉलोअप नोटिफिकेशन है, साफ लिखा है एडवाइजरी नंबर, ये डेट देखिए इसका छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस, पुराने वाले का क्या था बीस, पुराने वाले का था बीस सात दो हज़ार इक्कीस, साफ दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है। छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस का देखते हैं फॉलोअप जो नोटिफिकेशन था इसका। In this advisory is issued in continuation to the advisory number, इससे पहले वाला जो तो बीस तारीख को इशू हुआ था उसी के कंटिन्यूएशन में ये दूसरी एडवाइजरी है। अब इसको पढ़ना, इसमें मैं आप लोगों को वो वाला लाइन पढ़ाता हूँ, पूरा नहीं पढ़ाऊंगा, इसमें वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। The integration of E C C S with I D P M S and E D P M S of R B I is plan to be launched in phase manner. Phase manner में इन्होंने प्लान किया हुआ है, अभी लॉन्च करेंगे, धीरे धीरे इंप्लीमेंट हो रही हैं चीज़ें, ठीक है। The declaration of AD code in the C B E and C S B shall be optional, shall be optional in this initial phase. ये AD code registration for both export and import in ECCS यानी एक्सप्रेस क्लियरेंस का, एक्सप्रेस कार्गो क्लियरेंस सिस्टम जो कि कुरियर है, वो बिल्कुल ही ऑप्शनल है। In this initial phase of launch of this module the processing of CBEs यानी courier shipping bills, courier bill of entries slash CSBs courier shipping bill shall not be stopped in ECCS. Stop नहीं किया जाएगा in express cargo clearance system even if AD code is not registered in ICEGATE. अब ये कौन पढ़ा है DHL वालों को, कोई बताओ DHL वालों को, ये नोटिफिकेशन DHL वालों को भेजो कि वो क्यों करा रहे हैं। अब आपको पता लग गया कि क्या है एक्चुअल में, अब हो, हो क्या रहा है। अब इसके ऊपर एक और चीज़ है, अब मैं एक और चीज़ आप लोगों को बताता हूँ। चलो ठीक है, आप लोग AD Code registration करा रहे हैं, आप अपने फ्यूचर प्रूफ कर रहे हैं चीज़ों को कि बाद में कोई दिक्कत ना आए, आप किसी का क्लियरेंस करा दे, लोगों को लगे कि भाई क्लियरेंस हो रहा है बिना AD Code registration कराए तो फ्यूचर में भी होता रहेगा, तो ठीक है, समझ गया कि भाई आप इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को एडवांस में अभी इन लोगों ने फेज में शुरू किया नहीं कि आप, बट आप सबको बोल रहे हो। अब इनमें हो क्या रहा है कि इन्होंने जो अपने पुराने कस्टमर्स थे उनको तो बोल दिया, मेल उनके पास डेटा है, मेल कर दिया उन लोगों ने कि भाई इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के केस में अगर आप कुछ भी ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो भैया AD Code रजिस्ट्रेशन करा दो, वरना उसके उसके अलावा हम आपका कोई भी कार्गो क्लियरेंस नहीं करेंगे किसी भी पोर्ट से। पाँचों पोर्ट पे कराओ, क्योंकि हम अपने हिसाब से आपके शिपमेंट को किसी भी पोर्ट पे ले जाके क्लियरेंस कराएंगे, जो भी हमारा कन्वीनियंट वहाँ पे, जहाँ से हमारे जो जो भी कन्वीनियंस रूट होगा हम उस पोर्ट पे कराएंगे, कोई दिक्कत नहीं भैया, करा लो आप। एक्सपोर्ट के केस में क्या होता है, अब कोई नया एक्सपोर्टर मेरे जैसा कोई भी नया एक्सपोर्टर है जो अमेजोन पे सेल कर रहा है, ईबे पे सेल कर रहा है, इन लोगों को बड़ी दिक्कत आ रही है। अब नए नए एक्सपोर्टर हैं, इनके पास ना वो होता है डिजिटल सिग्नेचर। कई सारे बच्चे भी हैं, आपको पता है कि भाई बहुत सारे माइनर हैं जो एक्सपोर्ट अमेजोन पे बेच रहे हैं, बहुत अच्छी सेलिंग चल रही है। फिर उन्होंने amazon global selling पे भी शुरू कर दिया, जिसका जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है कि amazon global selling क्या है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो आप इसको देख लेना। AD Code के ऊपर भी मैंने दो वीडियोस बना रखी हैं, वो भी इधर है। अगर आपको देखना है कि AD Code के बारे में किस तरीके से रजिस्ट्रेशन वगैरह करते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, तो वो भी देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। अमेजोन के थ्रू या दूसरे ई कॉमर्स के थ्रू जो लोग एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं ना, उनको बड़ी दिक्कत हो रही है इस चीज़ में। अब हो क्या हो क्या हो क्या रहा है एक्सपोर्ट के केस में, क्या है कि एक्सपोर्ट के केस में तो एक बार के लिए आप झेल लोगे। एक्सपोर्ट के केस में अगर आप लोग पहले DHL में अकाउंट बनाओगे तो उसी टाइम आपको पता लग गया कि भाई ये जो है आपको AD Code registration कराना है ऑनलाइन, बिना उसके आप अपना जो शिपमेंट है वो नहीं भेज पाओगे DHL के थ्रू। ठीक है भैया, आपने फिर अपना डिजिटल डिजिटल DSC वगैरह खरीदा क्लास थ्री का, फिर आपने ऑनलाइन अपना आईडी वाईडी बना के पेपर अपलोड करके और अपना दुनिया भर का करके अपने AD Code registration करा लिया चार पाँचों पोर्टों पर, ठीक है। जो डिले हुआ हुआ, जो थोड़े एक्सपर्ट हैं वो लोग कर लेते हैं, जो छोटे मोटे बंदे हैं वो हम जैसे छोटे मोटे बंदों को हायर कर लेते हैं, हम उनके बिहाफ पे कर देते हैं, ठीक है, ख़त्म कहानी। अब सबसे बड़ी दिक्कत हो रही है इंपोर्ट के केस में। अब इंपोर्ट के केस में क्या होता है कि जैसे कि मेरे साथ हुआ, ये पंजाब वाले बंदे के साथ हुआ। अब इन्होंने मेरे को फ़ोन किया कि भाई उनका कोई पार्टनर था वो मेक्सिको में बैठा हुआ है और वहाँ से उन्होंने लेदर भेजा। लेदर यानी जो ऑर्गेनिक लेदर, आपको पता होगा कि आजकल एक ऑर्गेनिक लेदर बड़ा चला है जो कैक्टस को, कैक्टस से किसी तरह के प्रोसेस करके वेजिटेरियन लेदर कहते हैं इसको। वेजिटेरियन लेदर बिना किसी कोई एनिमल ओरिजिन का नहीं है, कैक्टस से वो लेदर बनता है। वो कुछ बीस पच्चीस किलो का सैंपल उन्होंने भेज दिया। अब भैया पहले तो यहाँ से भेजेंगे ना वो, पहले जैसे कि अब आप वहाँ बैठे हो, आपने वहाँ से भेज दिया मेक्सिको से, बोला DHL को फ़ोन किया आपने मेक्सिको में बैठ के, भैया मेरी ये शिपमेंट है, अब ये ले जाओ, आप वहाँ जाके इस बंदे को डिलीवर कर दो। अब जब यहाँ पे आएगा India में, तब वो जो भी रेस्पेक्टिव इम्पोर्टर है, मतलब जिसको जा रहा है वो शिपमेंट, उससे डॉक्यूमेंट मांगेगा, उससे के वाई सी मांगेगा, के वाई सी अप्रूव वो कराएगा, अप्रूव कराएगा, बस दिक्कत यहाँ आती है। अब उसको थोड़ी पता है कि भैया आप इंपोर्ट करेंगे तो DHL फिर हमसे ये मांगेगा आगे जाके, अब उसकी शिपमेंट तो DHL एयरपोर्ट पे आके पड़ी है ना। अब दिक्कत यहाँ आ जा रही है कि इंपोर्ट के केस में भी ये लोग AD Code registration करा रहे हैं और बिना चीज़ों को पूरी तरह जाने हुए, बिना चीज़ों को पूरी तरह क्या कहते हैं वो करे हुए, इंटरप्रेट किस तरीके से चीज़ों को कर रहे हैं। ये एक इसके साथ में ना एक एडवाइजरी और भेजते हैं, मैं वो भी दिखा देता हूँ आप लोगों को कि बाद में आप ना बोलो कि ये आप लोगों ने पढ़ा है नहीं। ये एक सर्कुलर और भेजते हैं जो कि छः जुलाई 2020 का था, ठीक है, जिसमें वो अपना पेपरलेस वाला हुआ था ना, पेपरलेस के ऊपर भी मैंने शायद वीडियो बना रखा है, वो भी इधर मैं दे दूंगा, पेपरलेस क्या होता है तो उसके बारे में भी आप लोगों को थोड़ा सा पता लग जाएगा कि कस्टम्स में पेपरलेस क्या होता है। तो इसमें एक AD Code का ये रहा, registration of authorise dealer code bank account, ठीक है, ये भी पढ़ा देता हूँ। Exporters are presently required to register their authorise dealer code and bank account for the purpose of remittance and availing export benefit respectively at custom station. Even <sighs> even though it is an one time procedure, it is it requires physical interaction between customs and uh, and trained some you know, physical documents. कहते हैं कि अब तक जो होता था AD Code registration कराने के लिए फिजिकली डॉक्यूमेंट वहाँ जमा कराने पड़ते हैं। Being a manual process it cause delays, impact export besides requiring the exporter of their respective to personally visit the custom house. अब तक क्या होता था कि उनके किसी बंदे को जाना पड़ता था कस्टम हाउस में। And same case for the process of updation of bank account detail, same bank account detail में भी, ठीक है, same in case of process of updating, ठीक है, ये हो गया। देखो AD Code registration यहाँ पे कहीं पे भी आप लोगों को इंपोर्ट के बारे में नहीं दिख रहा, अभी भी इंपोर्ट के बारे में है ही नहीं, अब तक लागू हुआ ही नहीं है इंपोर्ट के केस में, ठीक है। द डायरेक्टर जनरल, ठीक है, अगला अगला जो पॉइंट है ये पढ़ा देता हूँ आप लोगों को। The director general of system CBIC has now enabled functionality within IceGate login to allow exporter to make an online request for registration modification of their AD code bank account and also electronically submit the passbook copy and bank authorization letter through eSanchit. The exporter exporters would also have access to dashboard to view the status of the approval and acceptance at P M, uh, PFMS for quick rectification at their end. The detailed step guide is available at IceGate portal at ये इन्होंने लिंक दिया हुआ है। Uh, the principal commissioner and commissioner of custom advised to ensure the concerned custom officer completes the process of registration updation of authorized dealer code and bank account in ICS within the same working day of receiving the application if all requirements are submitted in IceGate. Further, if any deficiency are noticed, the same shall be communicated to the exporter via customs automated system, who would then make require rectification through IceGate. ठीक है, देखो यहाँ पे ठीक है, मान गया कि इन्होंने बोला है कि देयर इज़ एन ऑप्शन कि आप ऑनलाइन चीज़ों को कर सकते हो, ऑनलाइन इन्होंने दे रखा है AD Code AD Code को रजिस्ट्रेशन कराने के लिए, but there is an option also कि जहाँ पे आप अभी भी मैनुअली डॉक्यूमेंट्स जाके सबमिट करा सकते हो। अगर आप अब ऑनलाइन में क्या है कि ऑनलाइन में डीएससी क्लास थ्री चाहिए होती है, फिर आपको एक अकाउंट बनाना पड़ता है, फिर बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं, कई बारी जावा स्क्रिप्ट की दिक्कत आती है, कई बारी किसी चीज़ की दिक्कत आती है। अब जिस इंपोर्टर का ऑलरेडी माल आके पड़ा हुआ है, अगर चालीस पचास किलो का माल है तो उसको तो डैमेज भी लगेगा। अब वो ये चीज़ ऑप्ट करेगा कि वो हमारे जैसे किसी छोटे मोटे बंदे को जो थोड़ा बहुत अपना इसी चीज़ इन चीज़ों से कमा रहे हैं वैसे बंदों को हायर करेंगे और हम सेम डे हमारे में क्या होता है कि कोई जब मेरे को हायर करता है तो हम उससे फिजिकली डॉक्यूमेंट्स मंगवाते हैं मेल पे, डॉक्यूमेंट्स का प्रिंट निकाल के, जिसके पास ये पर्टिकुलर पोर्ट पे अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं AD Code को फॉर दिल्ली आईजीआई, तो जिस बंदे के पास ये चीज़ अप्रूवल के लिए जाती है हम डायरेक्ट डॉक्यूमेंट्स लेके उस बंदे के पास जाते हैं, उसको हम करते हैं, वो सेम डे उसको ऑनलाइन फीड कर देता है और वो आपका अपडेट हो जाता है। अब इस केस में क्या होता है, अब इस केस में जब आप मैनुअल, ठीक है, अब कई सारे लोग मेरे पास आते भी हैं कि भाई हमें, हमारे पास डीएससी नहीं है, हमारा इंपोर्ट आके ऑलरेडी पड़ा हुआ है या एक्सपोर्ट करना है, हमको छोटा मोटा क्वांटिटी एक्सपोर्ट करना है, हमें डीएससी बीएससी के चक्कर में नहीं पड़ रहे हैं, आप मेरा मैनुअल करा दो। ठीक है, हम मैनुअल करा देते हैं। अब पंजाब वाले केस में भी मैंने उनका मैनुअल करा दिया, बट अब DHL ने क्या किया, मैनुअल के केस में जो आपको DHL बोलता है कि हमको ये वाला स्क्रीनशॉट चाहिए, मैं आपको देखो दिखा दूंगा, जो DHL बहुत फोर्स करता है कि हमको ये स्क्रीनशॉट चाहिए, ये स्क्रीनशॉट चाहिए, जहाँ पे आपको आइस गेट में दिखेगा कि आपका अप्रूव्ड है। और मैनुअल के केस में क्या होता है कि जब हम कमर्शियल कराते हैं तो, तो हमें स्क्रीनशॉट की ज़रूरत पड़ती नहीं है कि कमर्शियल के केस में जब भी अगर आपने AD Code रजिस्टर नहीं कराया और आप एक्सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे तो आपका बिल ऑफ एंट्री he, shipping bill he file नहीं होगा, एरर, एरर बन के आ जाएगा। शिपिंग बिल मतलब जो इनिशियली शिपिंग बिल फाइल होता है वही नहीं होगा, तो आप एक्सपोर्ट कर ही नहीं पाएंगे बिना AD Code registration कराए हुए, क्योंकि AD code registration in case of EDI shipping bill mandatory है और आपको कराना ही पड़ेगा। ECCS में अभी ये मैंडेटरी हुआ नहीं है, आगे जाके होगा, ये एडवाइजरी है, एडवाइजरी है कि आगे जाके हम करेंगे, तो आप इस टाइम से इस चीज़ों को शुरू कर दो इंप्लीमेंट करना। ठीक है, इंपोर्ट के केस में ना पहले चाहिए था ना अब है ना आगे, मुझे नहीं पता होगा तो कोई नोटिफिकेशन आ जाएगा, कोई सर्कुलर आ जाएगा। इस केस में भी इंपोर्ट के केस में उन्होंने अब तक मैंडेटरी किया नहीं है। ठीक है, DHL करा रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब क्या होता है कि मैनुअल के केस में जब हम <clears throat> मैनुअल हम इसको AD Code को रजिस्टर कराते हैं तो हमारे पास जो स्क्रीनशॉट आता है वो CMC यानी कस्टम्स का जो सर्विस सेंटर है, बिल्कुल कस्टम्स में हर एक पोर्ट पे एक सर्विस सेंटर होता है जहाँ पे सारी चीज़ें ऑनलाइन वाली चीज़ें होती हैं, ये बॉन्ड वॉन्ड वगैरह जो कुछ भी डेबिट करना होता है, जो भी सिस्टम वाला काम होता है वो कस्टम्स के सी एम सी में होता है। तो CMC से ये वाला स्क्रीनशॉट मिलता है जिसमें साफ दिख रहा है कि भैया इंपोर्टर का नाम है, इंपोर्टर का एड्रेस है, उसका AD Code है, उसका बैंक अकाउंट नंबर है और वो कस्टम्स के साथ रजिस्टर हो चुका है, क्योंकि कस्टम्स के सिस्टम में अभी ये रिफ्लेक्ट हो रहा है। बट ये इनको नहीं चलेगा, ये <laughs> DHL को नहीं चलेगा, उनको सिर्फ यही चाहिए। वो उन्होंने बिल्कुल मतलब गांठ बांध ली है ये बात कि भाई हम तो लकीर के फ़कीर हैं, हमें जो बताया गया हम उतना, उन्होंने ना नोटिफिकेशन पूरी तरह पढ़ा है, ना उन्होंने सर्कुलर पूरी तरह पढ़ा है, ना उन्होंने तो ये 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 सारा इशू था जो मैं आप लोगों के साथ बताना चाहता था, आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता था। तो AD Code के बारे में, E C C S, E C C S के बारे में, I D P M S के बारे में सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को क्रिस्टल, क्रिस्टल क्लियर कर दी हैं। और AD Code के बारे में आज की डेट में आप लोगों को ये वीडियो देखने के बाद DHL के सीनियर एम्प्लॉयज़ से भी ज़्यादा पता लग चुका है, जो वहाँ के कंप्लाइंस मैनेजर हैं, पता नहीं क्या करते हैं वो लोग, क्या देखते हैं और क्या पढ़ते हैं और किस चीज़ को इंप्लीमेंट करते हैं, किस तरीके से चीज़ों को वो लोग टैकल करते हैं। तो और ये जो मैंने आप लोगों को नोटिफिकेशन दिखाया है, एडवाइजरी दिखाई है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को वीडियो का लिंक में दे दूँगा, तो वहाँ जाके आप इन चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हैं। और ये सारा इशू था। और मैं अगर ये वीडियो DHL देखता है, क्योंकि मैं इस वीडियो में DHL को भी टैग करने वाला हूँ, तो मेरा कोई आप लोगों के साथ वो नहीं है, आ, मतलब कोई आ, कोई लड़ाई नहीं है। मैं बस आप लोगों से एक छोटा सा क्लेरिफिकेशन मांगना चाहता हूँ। हो सकता है कि मैंने मेरे को पूरी नॉलेज ना हो और मैंने ये वीडियो बनाई हो, क्योंकि मेरे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी। मैंने बहुत ज़्यादा आप लोगों के कस्टमर केयर में कॉल किया था उस इम्पोर्टर के बिहाफ में, और आपके कस्टमर केयर वाले इतने रूडली मेरे से बात करते थे कि चिल्ला चिल्ला के, उन्होंने लिटरली चिल्ला चिल्ला के मेरे से बात करी थी। मैंने उन लोगों को समझाने की कोशिश करी थी, बट वो कुछ समझने को रेडी नहीं थे, क्योंकि मुझे समझ में आ गया था कि कस्टमर केयर में जो होते हैं, के वाई सी टीम में जो होती है, वो जनरल आपके कॉल सेंटर वाले बंदे होते हैं, उनको जितना सिखाया गया है वो उतना ही बोलते हैं, उतना ही सुनते हैं, तो उससे मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं चाहता हूँ अगर ये वीडियो DHL तक पहुँचता तो DHL इस चीज़ को देखे, और मेरी मेल आईडी है, वो चाहे तो मेरे को मेल भी कर सकते हैं। और मैं <laughs> इसके ज़्यादा और कुछ नहीं बताना चाहता, ये एक छोटा सा इशू था जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता था। तो DHL भारत जवाब मांगता है, आप बताइए कि आप लोग क्यों इंपोर्ट के केस में और एक्सपोर्ट के केस में इन पांचों पोर्ट पे AD Code registration करा रहे हैं for both import and export, जबकि ये चीज़ अब तक लागू नहीं हुई है, आगे जाके लागू होने वाली है। तो आप एडवांस में क्यों लोगों को परेशान कर रहे हो और क्यों इंपोर्टर्स का शिपमेंट होल्ड कर रहे हो बिना AD Code बिना AD Code के, क्यों उनका क्लियरेंस नहीं कर रहे हो? Thank you so much video देखने के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, नमस्ते।